नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं रचा शर्मा। यात्रियों की सुविधाओं को देखते हुए पूर्व मध्य रेलवे लगातार नए नए बदलाव कर रहा है। इसी बीच अब खबरें आ रही हैं कि देश की पांच बड़े Railway Station अब जल्द ही प्राइवेट हो सकते हैं, निजी हाथों में ये Railway Station सौंपे जा रहे हैं। हालांकि इसे पीछे का मकसद जो है वो विकास बताया जा रहा है। ऐसा कहा जा रहा है कि डेवलपमेंट को देखते हुए ऐसा किया जा रहा है। इस पांच Railway Station में चार bihar से हैं। आपको बताते हैं कि वो कौन-कौन से Railway Station हैं जो प्राइवेट हाथों में जा रहे हैं। patna का राजेंद्र नगर टर्मिनल, मुजफ्फरपुर, गया और बेगूसराय के स्टेशन भी अब निजी हो सकते हैं, यानी कि प्राइवेटाइजेशन पर भी अब ध्यान दिया जा रहा है। बड़ी कंपनियों ने इसकी प्रमुखता को लेकर दिलचस्पी दिखाई है। निजीकरण के लिए पूरी प्रक्रिया को मूर्त रूप देने के लिए रेलवे विकास निगम को जिम्मेवारी सौंपी गई है। रेलवे का दावा है कि इससे यात्री सुविधाओं के विकास में तेजी आएगी। पहले चरण में देश के दो बड़े स्टेशन हबीबगंज और गांधीनगर स्टेशन को विकसित करने के लिए निजी हाथों में सौंपा गया है। पूर्व मध्य रेलवे के जनसंपर्क अधिकारी राजेश कुमार की माने तो कोई भी बड़ी कंपनी जो टेंडर हासिल कर लेगी उसे ही इन्हें स्टेशनों को विकसित करने की जिम्मेवारी सौंपी जाएगी। वैसे ट्रेन परिचालन और टिकट बुकिंग की जिम्मेवारी निजी हाथों में नहीं सौंपी जाएगी। निजीकरण के तहत ट्रेनों की धुलाई, स्टेशन का रखरखाव की जवाबदेही दी जाएगी। स्टेशन परिसर के पार्किंग, सफाई, ट्रेनों में पानी भरना, स्टेशन को रोशन करना, परिसर में विज्ञापन लगा, प्लेटफॉर्म पर फूड स्टॉल लगाने का काम अब निजी कंपनियों को दिया जाएगा। कुल मिलाकर उन्हें स्टेशन पर यात्री सुविधाएं एयरपोर्ट की तरह ही उपलब्ध कराई जाएगी। रेलवे के अधिकारी के मुताबिक निजी कंपनियों को पंखा से लेकर एसी मेंटेनेंस की पूरी जिम्मेवारी सौंपी जाएगी। अलग-अलग स्टेशनों के लिए विशेष नियम और शर्त तब तक तय किए जाएंगे जब स्टेशन के निजीकरण का संबंधित टेंडर निकल जाएगा। रेलवे अधिकारियों की माने तो कुछ स्टेशनों की खाली पड़ी जमीन पर शॉपिंग मॉल्स भी बनाने की बात चल रही है, क्योंकि खाली पड़ी जमीन से फिलहाल कोई भी राजस्व नहीं आ रहा है। दरअसल बदलते हालात में रेलवे ने निजी क्षेत्रों से पूंजी लेने का मन बना लिया है। इसी के तहत प्रमुख शहरों के Railway स्टेशनों को निजी हाथों में देने की तैयारी भी चल रही है। मौजूदा समय में देश के 25 प्रमुख Railway स्टेशनों को निजी हाथों में सौंपने की योजना बनाई गई है। तो यात्रियों की सुविधाओं को देखते हुए और रेलवे के विकास को देखते हुए इन तरह का फैसला लिया जा रहा है। और इसके साथ आपको बता दें कि जिस तरह से कोरोना संकट है, ऐसे में रेलवे की तरफ से कई बदलाव भी किए गए हैं, कई प्रोटोकॉल भी लागू किए गए हैं। अगर आप इस वक्त कहीं सफ़र करते हैं तो आपको 90 मिनट के पहले प्लेटफॉर्म पर जाना होगा, वहां पर आपका थर्मल स्क्रीनिंग किया जाएगा, मास्क लगाना अनिवार्य होगा, इसके साथ आप अपने साथ सैनिटाइजर भी रखेंगे। तो ये तमाम तरह के जो प्रोटोकॉल हैं वो लागू कर दिए गए हैं, जिसका पालन सभी यात्रियों को करना होगा। और इसके साथ अब रेलवे के क्षेत्र में विकास करने के लिए रेलवे का जो कनेक्टिविटी है वो बढ़ाने के लिए बड़े-बड़े फैसले लिए जा रहे हैं। देश और दुनिया के तमाम अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation। नमस्कार।